नमस्क्राइब दर्शकों सुआस्ट चर्चा के स्कायरक्रम में आपका स्वागत है और आज हम चर्चा करेंगे गर्मियों में आखों सिर्फ नुकसान की बारे में जैसा कि आप जानते ही हैं कि इन दीनों तापमान बहुत उपर जा रहा है करीब वपाल का तापमान अगर ब तो आज हम अपनी आखों की सुरक्षा गर्मियों के दौरान कर सकते हैं तो आज हमारे साथ मौजूद हैं शहर की जानीमानी नेतरों की विशेशगया डॉक्टर विनीता रामनानी जो की वर्तमान में बंसल होस्पिटल में कारे रत है नमस्कार मेडम आपका बात बहुत स्व परान आखों को किस तरह का नुकसान हो सकता है इस बारे में हमारे दर्शकों को बताईए जी बिल्कुल हमारी जो आखे हैं वो बड़ी सेंसिटिव हैं और इस धूप में गर्मी में शुष्क वातावरण में आखों के उपर जो एफेक्ट होते हैं वो नकेवल हाई टेंप कर सकता है जी बहुत बहुत धन्यवाद जैसे कि आपने बताया कि जो यूवे रेज हैं और हीट वेव सूती है डोनों का अंखों पर मिला परभाव पड़ता है वो यह अपने जसा बतायी आखे हमें बहूत जाद़ आखों नशान पहुचानना का का काम करती हैं तो इस बा आखों की रेटिना पर अगर डैमेज होता है तो उसे मैकिलर डीजनरेशन कहते हैं और उसमें वीजन कम होने की संभावनाय रहती है कैटरेक्ट अगर लांग टर्म यूवी एक्सपोजर है तो कैटरेक्ट बनने की भी दीरे-दीरे करके संभावनाय बढ़ती चली चाती है लेकिन जो कॉमन प्रोब्लम यूवी लाइट की होती है वो होती है कॉर्णिया के उपर याने की फोटो केरिटाइटिस जिसमें मरीज को आंखों में दर्ध होता है बहुत जादा चुभन होती है आंखों में आसू आने लगते हैं और वो लाइट को बरदाश नहीं कर पात कि अगर्मियों के मौसम इनसे बचने के लिए ज़रूरी है तो जो यूवी रेस हमारी आखों को नुकसान ना पोचाए क्यूंकि कर्मियों में हम काम किये वगए रह नहीं सकते हो काम के लिए हमें बाहर निकलना ही होता है तो इस यूवी रेस से किस तरह से हम प्रटेक्ट अपने आपको कर सकते हैं इस बारे में थोड़ा हमारे दर्शकों को जानकरी देए सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है कि जो पीक दूप के टाइमिंग से तप्ती दूप में करीबन दिन में बारा से चार के बीच में आप बाहर न निकले और अगर बहुत ज़्यादा ज सेवन करते रहें आँखों को मसले रगडे नहीं और जितना हो सके फुल स्ल्यूस के कपड़े पैने और आँखों को अगर कोई भी किसम की परेशानी होती है आँखों में दर्ध, चुबन, खुजली, या लालीमा है या सूखापन है तो आप डॉक्टर की सलह जरूर ले ल जिन लोगों को धूप से ऐलर्जी है उनको न केवल आँख में बल्कि स्किन में भी प्राबलम होती है तो वो फुल स्ल्यूस के कपड़े पैन के निकले है तो जैसा आपने बताया काफी सारे उपाए आपने बताये दर्शकों को तो गर्मियों में एक समस्या और देखने म में बल्किल यह बहुत इंपरेचर होता है उसले लख़कों को इन वाल करता है इसमें अन्हों की कॉछनिय को देखते उसके बिखीना उताहरा है और आसफंड मरीच को काफी चुबहन होती है आंखें खोल नहीं पाता है और कई बार इतने तेजी से बर्ण होता है कि मरीच आंखें कोलता ही नहीं है और उसमें बहुत ज्यादा दर्द और और असे हनी पीड़ा होती है जैसे आपने कहा कि sunburn के वएसे आँखों में ऐसे पीड़ा होती है और आखें खुलने में भी काफी तकलीफ पेशिंट महसूस करते हैं एक protection जो सबसे ज्यादा यूस में आता है वोग संग्लास्स से हम किस तरह से अपनी आखों को प्रिटेक्ट कर सकते हैं और किस तरह के संग्लास्स हमको यूज करना चाहीं कि आप देखते हैं कि वाजार में सब तरह के सड़क के किनारे भी लोग बेच रहे होते हैं और लोग यूवी प्रोटेक्टिंग नहीं होता है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम जो भी गॉगल इस्तिमाल कर रहे हैं वो यूवी प्रोटेक्टिंग होंगे, जिसका मतलब है कि वो यूवी लाइट को ब्लॉक करेंगे, और हो सके तो पोलराइड ग्लासिस और किसी जिसमे को फोटो-क्रोमाटिक बनवा सकते हैं, यूवी प्रोटेक्टिंग या ब्लूरेस प्रोटेक्टिंग चश्मे बनवा सकते हैं, जो लोग कॉंटाक लैंसे यूज करते हैं, वो अपनी आँखों का विशेश ध्यान रखें, जिसमें की आँखों को ड्राइनेस होने क जादा संभावना रहती ऐसे मरीजों को, तो इन दिनों गर्मियों में वो अपने चश्मों का इस्तेमाल करें, गॉगल्स वो भी यूवी प्रोटेक्टिंग इस्तेमाल करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, जैसा कि आपने बताया कि जो चश्मे हैं उसमें भी हमें उ हो सकता है और चुकि गर्मियो के मौसम में एक मित है की लोग अवाइड करते हैं कि आप गर्मियों में ठाके पक जाते हैं या गर्मियों में मनलब कराणी चाहिए, तो कि ये मित है ये सचाही है इस बारे में थोड़ा हमारे दर्शकों को बताएं मोतियविंदू याने कैट्रेक्ट एक उमर से बढ़ती हुई लेंस की दुनलेपन की निशानी है जिसमें यूवी लाइट का एक रोल है कि एज के साथ में अगर खानपान सही नहीं रहा है और यूवी लाइट को एक्सपोजर है, स्मोकिंग अडिक्शन है तो ये हमारे सेना अगर कैट्रेक्ट हो जाए तो उसका ट्रीटमेंट के वल सरजरी ही रहता है और ये सरजरी जो होती है वो 1.2 mm से लेके 2.8 mm के इंसीजन से होती है और ये स्टिचलेस होती है जिसमें की टाके नहीं लगाया जाते हैं और जो रीसेंट पददती है उसमें फेक को एमलसिफि करिये हम आँख को सुन कर देते हैं और उसमें कोई ड्रेसिंग या पट्टी की भी ज़रत नहीं होती है तो ऐसे में मुझे नहीं लगता है कि गर्मियों से हमें कोई प्रॉबलम हो सकती है कैट्रेक्ट सुजरी में हम किसी भी सीजन में कैट्रेक्ट सुजरी करवा सकते हैं कि लोग ये मांगते हैं कि गर्मियों के सीजन कैट्रेक्ट सुजरी के लिए उप नहीं होता आपने बताया कि किस तरह से हर सीजन में कैट्रेक्ट की सर्जरी सेफ है क्यूंकि आजकल तकनिक बहुत अच्छी हो ची है मेडिसिंस बहुत अच्छी आ रही है और जो हाइजीन है इसमें भी काफी सुधार हुआ है आम व्यक्ति भी इस बात का बहुत ध्यान रखने लगा है तो इन सब चीजों का कॉंबिनेशन जब देखते हैं तो मैं मानता हूं कि आप जो कह रही है कि सही बात है कि आप किसी भी सीजन में हम इस तरह की सर्जरी को करा सकते हैं और ज सब्सक्राइब करें बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार धन्यवाद